Hey guys, welcome to my YouTube channel RoundRobin. Today we have a great job opportunity coming from Capgemini. Capgemini की तरफ से बिग अनाउंसमेंट है, बिग अपॉर्चुनिटी आ रही है। Capgemini ने यहाँ पे रिक्रूटमेंट ड्राइव निकाला है 2021 batch स्टूडेंट के लिए, B BTech student and MCA student eligible है। सो, इस वीडियो में मैं इन डिटेल सब कुछ डिस्कस करने वाला हूँ, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, Selection process क्या होगा, Exam Pattern क्या होगा। सो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखना एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। प्लीज वीडियो को लाइक करना, क्योंकि अगर आप लाइक करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, आप लोग के लिए मैं अच्छा करता हूँ। एंड आई हो I think कि सबसे पहले आपको इसकी अपडेट RoundRobin चैनल पे ही मिल रही है। Capgemini की अपडेट अभी तक कहीं नहीं आई है, अभी ड्राइव आ रही है एंड आपको सबसे पहले। सो, यहाँ पे मैं इन डिटेल डिस्कस करूँ क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो फर्स्ट मैंने बोला 2021 batch स्टूडेंट के लिए है, बी बीटेक अगर आपने किया है, एमसी आपने किया है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। एंड एक गुड न्यूज़ है एंड सबसे बड़ी अपडेट ये है कि टेंथ ट्वेल्थ में कोई भी परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है। सो, अगर टेंथ ट्वेल्थ में आपका सिक्सटी परसेंट से कम है आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। इसकी जो last date है वो फर्स्ट ऑफ सितंबर है अप्लाई करने की। सो, आप लोग उससे पहले जरूर अप्लाई करें, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो जरूर शेयर करें जो लोग भी 2021 batch स्टूडेंट से बिलोंग करते हैं। सो, अभी अप्लाई कर दे एंड फर्स्ट ऑफ सितंबर से पहले जरूर अप्लाई कर दे, क्योंकि last date है first of September. And easy सा इसका रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक करके आप रजिस्टर कर सकते हैं। एंड जो इसकी असेसमेंट है वो शेड्यूल आपका होगा सेकेंड वीक ऑफ सितंबर से। So second week registration like आपको असेसमेंट लिंक आएगी, वन बाय वन करके आपको आ जाएगी। एंड यहाँ पे मैं पहले बोला कि 2021 batch स्टूडेंट के लिए है एंड यहाँ पे आपका 60% होना चाहिए सिर्फ बी बीटेक में या फिर आपका एमसीए में। आ, आपके जो भी लाइक आप ग्रेजुएशन है, अगर आप डिप्लोमा किए हैं तो आपका डिप्लोमा सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, but no percentage criteria in tenth twelfth. So यहाँ पे इन्होंने लिखा है no percentage criteria in tenth twelfth and any branch student eligible है। So all branch student eligible है from B BTech. Last time क्या हुआ था कि सिर्फ C S I T student eligible रहते थे and circuit branch student eligible रहते थे, बट यहाँ पे गुड न्यूज ये है कि ऑल ब्रांच स्टूडेंट एलिजिबल है। सो आप किसी भी ब्रांच से बिलोंग करते हो, B BTech twenty twenty one batch student आप यहाँ एलिजिबल हो। एम ई एम टेक में सिर्फ C S I T student eligible है एंड यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा होना चाहिए, जो यहाँ पे रिक्वायर्ड स्किल्स की मैं बात करूँ। एंड नेक्स्ट में बोला कि अभी तो आपका वर्क फ्रॉम होम है, बट वर्क फ्रॉम होम के बाद Capgemini आपको रिलोकेट कर देगी, Capgemini की जहाँ भी लोकेशन है, ऑफिस है। एंड नेक्स्ट में बोलूँ कि यहाँ पे आपका सर्विस एग्रीमेंट भी होने वाला है and one year gap student eligible है, एक साल से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। एंड नेक्स्ट में आपका बोलूँ कि अगर आपने like candidate should not have any gap within an academic milestone, so अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपका गैप नहीं होना चाहिए ट्वेल्थ के बाद, या फिर ट्वेल्थ या डिप्लोमा या इंजीनियरिंग के बीच में गैप नहीं होना चाहिए, यहाँ पे इन्होंने ऐसा लिखा है। And candidate who have taken degree after diploma, या सो डिग्री में डिप्लोमा एंड डिग्री में गैप नहीं होना चाहिए। एंड नेक्स्ट मैं बोलूँ कि फिफ्टी परसेंट सो ट्वेल्थ स्टूडेंट बहुत बार दो बार देते हैं। सो फर्स्ट टाइम ट्वेल्थ में कम परसेंटेज आते हैं तो फिर वो इंप्रूवमेंट देते हैं। सो उस इंप्रूवमेंट में लाइक फर्स्ट टाइम आपका फिफ्टी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। सो फिफ्टी परसेंट एटलीस्ट आप लोग को होना चाहिए इन केस ऑफ जो स्टूडेंट दो बार ट्वेल्थ दिए है। सो यहाँ पे वही ये लोग लिखे हैं, अगर आपका इंप्रूवमेंट का केस है तो आपका बोथ में आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट से कम नहीं। सो एंड नेक्स्ट बोला कि अभी आपका कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। सो आई होप आप लोग का बैकलॉग अभी नहीं होगा 2021 batch स्टूडेंट के लिए। एंड जो भी आपका असेसमेंट टेस्ट है एंड आपका जो भी Selection process है, इंटरव्यू राउंड है, वो सब वर्चुअल मोड में होगा।
एंड नेक्स्ट मैं बोलूँ कि यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो लाइक ट्वेंटी थ्री से अगस्त से स्टार्ट हुई है एंड फ़र्स्ट ऑफ़ सितंबर तक ये एंड हो जाएगी। सो फ़र्स्ट ऑफ़ सितंबर से पहले आप लोग जरूर अप्लाई करें। असेसमेंट लिंक आपको प्रोवाइड किया जाएगी सेकंड वीक ऑफ़ सितंबर से। एंड यहाँ पे असेसमेंट प्रोसेस की मैं बात करूँ तो इसका फ़र्स्ट स्टेप है वो टेक्निकल असेसमेंट स्यूडो कोड की होगी, जिसमें आपके थर्टी क्वेश्चन आएँगे एंड थर्टी मिनट आपको दी जाएगी। एंड अगर आप स्टेप वन क्लियर करते हो देन आप स्टेप टू के लिए लाइक हो जाते हो। एंड वहाँ पे स्टेप टू के लिए क्वालिफाई आप होते हो, देन आपका स्टेप टू में इंग्लिश कम्युनिकेशन टेस्ट है। सो ये इजी टेस्ट है इंग्लिश कम्युनिकेशन टेस्ट। यहाँ पे भी आपके सेम थर्टी क्वेश्चन रहेंगे एंड थर्टी मिनट आपको मिलेगी। एंड नेक्स्ट आपका गेम बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा थर्ड राउंड। सो यहाँ पे आपके फोर क्वेश्चन रहेंगे गेम के, जिसके लिए आपको ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर मिनट्स मिलेंगे। एंड उस फोर क्वेश्चन में आपको two question any how solve करना है, तभी आप क्वालिफाई करते हो स्टेप फोर राउंड के लिए। स्टेप फोर राउंड जो आपका है वो बिहेवियर राउंड है, बट ये एलिमिनेशन राउंड नहीं है। सो अगर आप स्टेप फोर राउंड के लिए क्वालिफाई कर जाते हो दैट मीन्स आप इंटरव्यू राउंड के लिए क्वालिफाई कर चुके हो। सो स्टेप फाइव आपका interview and HR interview round होगा, जिसमें आपका टेक्निकल एंड एचआर इंटरव्यू होगा। सो फ़र्स्ट स्टेप मैंने बोला जिसमें असेसमेंट स्यूडो कोड है, जिसमें थर्टी मिनट थर्टी क्वेश्चंस आपको दी जाएँगे। एंड नेक्स्ट आपका कम्युनिकेशन टेस्ट होगा, इंग्लिश कम्युनिकेशन टेस्ट, उसमें भी thirty question thirty minute. And third one आपका फोर गेम्स होगा, जिसमें ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर मिनट्स आपको दी जाएगी। And assessment like assessment pseudo code की मैं बात करूँ तो इसका लेवल मैं बेसिक टू मॉडरेट बोलूंगा। सो मॉडरेट लेवल तक मैं इसको बोल सकता हूँ, बट स्टेप टू जो इंग्लिश का है वो बेसिक लेवल है, आपका इजी लेवल होगा। एंड स्टेप थ्री भी आपका बेसिक टू मॉडरेट लेवल में बोल सकता हूँ। सो uh, आपको जो प्रिपेयर करना है वो स्टेप के लिए करना है। स्टेप वन के लिए आपको प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मैंने Capgemini Pseudo Code पर वीडियो बनाई थी जब इसकी लास्ट हायरिंग आई थी अप्रैल में। सो आप ये वीडियो जरूर फॉलो करें, ये वीडियो आपको मिलेगी, आप मैं लिंक में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन लिंक में, आप वहां जाके Capgemini Pseudo Code की वीडियो जरूर देखें। एंड इंटरव्यू प्रिपरेशन की भी वीडियो आपको मैं लिंक में डाल दूंगा, वो भी आप जरूर देखें। So pseudo code and interview के लिए आपको प्रॉब्लम नहीं है, इंग्लिश बहुत ईजी है, गेम के लिए मैं वीडियो बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा। एंड uh, यहाँ पे मैं बात करूँ कि आपका एलिमिनेशन राउंड है, every step is elimination round. So first step अगर आप क्लियर करते हो देन ही आप सेकंड स्टेप में जाओगे, and first second third step आप क्लियर करते हो देन आपका इंटरव्यू के लिए जाएगा, यहाँ पे उन्होंने लिखा है। एंड नेक्स्ट चीज की work style report Capgemini provide आप लोगों को कराती है, लाइक आप लोग को रिसीविंग होती है। So receiving the work style report does not confirm the clearance of test assessment. So आपका first second third step clear हो जाएगा, आप बिहेवियर राउंड में जाओगे तो आपको वर्क स्टाइल रिपोर्ट आप लोग को आ जाएगी। इसका ये मतलब नहीं है कि आपका लाइक Selection process खत्म हो गया, आप क्वालिफाई कर गए हो। एंड नेक्स्ट चीज मैं बोलूँ कि आपका जो first second third and fourth step है वो सेम डे होगा। एंड स्टेप फाइव आपका नेक्स्ट डे शेड्यूल होगा, जो कि टेक्निकल एंड एचआर इंटरव्यू है। एंड uh, यहाँ पे मैं बोलूँ कि uh, या सो ये बहुत ही बिग अपडेट है, बिग अपॉर्चुनिटी है। प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर वीडियो शेयर करें and as soon as possible apply करें। फ़र्स्ट सितंबर से पहले जरूर अप्लाई करें। एंड ये Capgemini की हायरिंग बहुत दिन बाद आ रही है, लास्ट लाइक मैं बोलूँ थ्री टू फोर मंथ्स बाद आ रही है। Capgemini इंजीनियरिंग की हायरिंग बराबर आती रही है।
लगभग रेगुलर बेसिस पे वो हायरिंग की है, but Capgemini three to four months के बाद हायरिंग कर रही है। सो यहाँ पे बल्क हायरिंग है एंड मास रिक्रूटमेंट होने वाली है। बिग अपॉर्चुनिटी है 2021 बैच स्टूडेंट के लिए। आप लोग जरूर इसे अप्लाई करें एंड प्लीज वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। Thank you, all the best.